हाय फ्रेंड्स सो आज हम Tissue Paper की हेल्प से ये जैस्मिन की कलियाँ और गजरा बनाएंगे। सो, आइए देखते हैं हमने मटेरियल क्या यूज़ किया है। हमने यहाँ पे लिया है Tissue Paper, रुई और सीज़र। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर कर बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिए, जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। सो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे एक Tissue Paper लिया है और इसे फोल्ड किया है और अब हम यहाँ पे दो फोल्ड करेंगे, एक हम यहाँ करेंगे ऐसे और दूसरा हम बीच में से इसे फोल्ड करेंगे इस तरह से। और अब हम सीज़र की हेल्प से बीच में ये कट करेंगे और एक हिस्सा अलग कर देंगे और दूसरे हिस्से को हम यहाँ पे बीच में से कट करेंगे और इसे अलग-अलग कर देंगे। सो ये हमारे जो कलियाँ बनाने के लिए ये Tissue Paper कट हो चुके हैं। हम यहाँ पे दो Tissue Paper यूज़ करेंगे, दो लाइन। सो अब हम रुई के गोले बनाएंगे। सो इसके लिए हम छोटा सा रुई का टुकड़ा लेके इस तरह से इसे हाथों की हेल्प से घुमाएंगे, जिससे ये इस तरह से राउंड शेप का हो जाएगा। आपको ज़्यादा रुई नहीं लेनी है, थोड़ी सी ही रुई लेनी है, जितना आप शेप चाहे उतना बड़ा आप कर सकते हैं। सो ये हमारे दो रुई के राउंड्स रेडी हैं। अब ऐसे ही हमें बाकी राउंड्स रेडी करने हैं। और अब हमें कली बनाने के लिए यहाँ पे Tissue Paper लेने हैं और बीच में हम यहाँ पे रुई डालेंगे और इसे अच्छे से हम सभी तरह से पैक करेंगे। सभी साइड से हम Tissue Paper को ऊपर लेकर आएंगे और इस तरह से उंगली की हेल्प से हम इसे कली का शेप देंगे। सो ये हमारी फर्स्ट कली रेडी है। सो ऐसे ही हम दूसरी कली बनाएंगे। सो दूसरी कली के लिए हम Tissue Paper लेंगे और सेंटर में हम रुई रखेंगे और हम सभी साइड से Tissue Paper को इस तरह से ऊपर लेकर आएंगे और उंगलियों की हेल्प से हम इसे इस तरह से घुमाएंगे। हमें एक ही डायरेक्शन में इसे घुमाना है। सो ये हमारी दूसरी कली रेडी है। सो वैसे ही हम एक और एक कली बनाएंगे। बीच में हम ये रुई रखेंगे और एक ही डायरेक्शन में हम घुमाएंगे। थोड़ी सी प्रैक्टिस हमें लगेगी, उसके बाद हम आराम से इसे कली को बना पाएंगे। सो ये हमारी तीसरी कली रेडी है। ऐसे ही हमें बहुत सारी कलियां बनानी है। सो यहाँ मैंने इतनी कली बनाई है और अब हम इसे नीचे कलर करेंगे। सो कलर करने के लिए हम यहाँ पे बेस लेंगे और यहाँ पे एक्रेलिक कलर यूज़ करेंगे, येलो। हम थोड़ा सा यहाँ पे येलो कलर डालेंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे ग्रीन कलर लेंगे और ग्रीन कलर यहाँ पे हम येलो के ऊपर डालेंगे। और उसके बाद में हम यहाँ पे फेविकॉल यूज़ करेंगे। हम थोड़ा सा फेविकॉल इसमें कलर में मिक्स करेंगे और तीनों को अच्छे तरह से हम मिक्स करेंगे। सो मिक्स करने के लिए मैं यहाँ पे ब्रश यूज़ कर रही हूँ और हमें अच्छे तरह से कलर को मिक्स करना है। सो ये हमारा कलर मिक्स हो गया है। अब हम यहाँ पे कलियाँ लेंगे और इन कलियों में नीचे के साइड हम ये ग्रीन कलर लगाएंगे। सो हम यहाँ हल्का सा कलर लेंगे और इस तरह से हल्के हाथों से सिर्फ एक डायरेक्शन में हमें मूव करना है। सो हम दूसरी कली लेंगे और जिस डायरेक्शन में हमने कली बनाते टाइम हमने घुमाया था उसी डायरेक्शन में हमें ये कलर लगाना है। एकदम हमें हल्के हाथों से कलर लगाना है ताकि कली के साइड ये कलर ना लगे। सो ऐसे ही हमें बाकी कलियों में कलर लगाने हैं। सो ये हमारी कलियां रेडी हो गई हैं। अब हम यहाँ पे गजरे बनाने के लिए हम यहाँ सुई में एक एक करके हम ये कली डालेंगे।
सो हम यहाँ पे एक एक करके कलियाँ डालेंगे। जैसे हम नॉर्मल गजरा बनाते हैं फूलों का, सेम वैसे ही हमें एक एक करके जो कली हम धागे में पिरोते हैं, सेम उसी तरह से हमें ये गजरा बनाना है। सो यहाँ पे ध्यान देना है कि हमें ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है, नहीं तो कली पेपर है सो कली निकल सकती है। सो इस तरह से हमें एक एक कली डाल के गजरा बनाना है। सो यहाँ पे हम सुई की हेल्प से ये गजरा बनाएंगे और ट्राई कीजिएगा कि सुई बारीक लें ताकि अच्छे से कली के अंदर से निकल पाए। अगर आप थोड़ी मोटी सुई लेंगे तो थोड़ा डिफ़िकल्ट होगा कली के अंदर से ले जाने के लिए।
सो, यहाँ पे हम फास्ट फॉरवर्ड में आपको बताएंगे कि हमने ये गजरा कैसे बनाया है। सो, एक एक कर कली डाल के हमने ये गजरा बनाया है। एकदम हल्के हाथों से आपको ये गजरा बनाना है, ज़्यादा ज़ोर नहीं देना है, आराम से एक एक कली को डालना है और जितनी आप लेंथ चाहे उतनी आप रख सकते हैं। और एक बार कली डालने के बाद में आप उसे अरेंज कर सकते हैं। और जब आपका गजरा बन जाए तो कोई भी जैस्मिन का परफ्यूम आप इस पर स्प्रे कर सकते हैं और ये फॉरएवर ऐसा ही रहेगा, ये ना कभी ख़राब होगा ना कुछ। आप कभी भी इसे वेयर कर सकते हैं, आपको ओरिजिनल गजरे की राह नहीं देखनी पड़ेगी। सो बस इस पर जैस्मिन का स्प्रे कीजिए और ये रेडी टू वेयर है। सो, अगर आपको ये पसंद आए तो please like share and subscribe my channel. Thank you so much.